Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए लॉकडाउन हुआ, कोरोना आया, लोग शहरों से गांवों की तरफ गए, यानी कि अपने वही बंजर खेतों को आबाद करने। आपने देखा होगा और पिछले छह महीने से आप रेगुलर बेसिस पे सुन रहे होंगे, देख रहे होंगे और लोगों को करना पड़ रहा है। पहले तो लोग शहरों की तरफ आए रोजगार के लिए, अब वापस जब पलायन हुआ, इसको कहा ये मान के चलिए कि कुदरत की ऐसी माया हुई कि रिवर्स माइग्रेशन जिसको कहा जाता है, लोग अपने घरों को छोड़ के, खेतों को छोड़ के आ चुके थे, अब वो रिवर्स माइग्रेशन आपके सामने आया और वापसी हुई। चलिए जो भी हुआ, लेकिन इससे आप एक चीज ये मान के चलिए कि Stock Market पे बहुत बड़ा असर इसका देखने को मिल रहा है। Stock Market में भी जो पैसा है वो पैसा शहरों की तरफ से गांवों की तरफ जा रहा है। अब आप कहोगे कैसे, जरा सोचिए। आपने पिछले छह महीने में अगर फोकस किया होगा, मैक्सिमम पैसा जो लग रहा है वो ऐसी डायरेक्शन में लग रहा है, मतलब जहां लोग जा रहे हैं पैसा भी इनके पीछे पीछे जा रहा है। मैं यहाँ पे रेगुलर बेसिस पे Stock Market की वीडियो जब आपको अपडेट करता हूँ तो स्टार्टिंग में जब कोरोना की बातें चल रही थी तो ये मेजर हमारा एरिया था agrochemical sector, speciality chemical sector, pharma sector, FMCG sector, इन पे पूरा फोकस था। अब एग्रोकेमिकल सेक्टर की बात करें तो बहुत सारे नाम आपने सुने होंगे, Coromandel International, Bayer Crop Science, UPL और पीआई इंडस्ट्रीज, ऐसे बहुत सारे fertilisers, crop protection chemicals, insecticide, pesticides वाले स्टॉक्स बहुत सारे हैं। अब आज ऐसे एक स्टॉक का नतीजा है। आप देखिए इस नतीजे को आपको लगेगा हाँ यार पैसा तो रियल में ही फ्लो हो रहा है गाँव की तरफ, तब आपको यकीन होगा। चलिए बात करते हैं स्टॉक के बारे में डिटेल में, टेक्निकल फंडामेंटल को जानते हैं, क्वार्टर वन के नतीजे हैं उनको देखते हैं। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और साथ में DEMAT account अगर आपके पास नहीं है तो कैसे इन्वेस्ट करोगे शेयर मार्केट में, जाइए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया, उस पर क्लिक करके DEMAT account ओपन कीजिए, तभी तो शेयर मार्केट में इन्वेस्ट कर पाओगे। मार्केट कैपिटलाइजेशन PI इंडस्ट्रीज का देखिए, agri input, crop protection chemical, plant growth nutrient. अब इसका एक मेजर असर मैं आपको बताता हूं, इसमें मेजर प्रॉब्लम क्या है। इंडिया के अंदर बहुत सारे रॉ मटेरियल जो प्लांट, प्लांट न्यूट्रिएंट से रिलेटेड केमिकल का अगर आप देखोगे, चाइना का बहुत बड़ा रोल है चाइना का। अब आप कहोगे यार चाइना हर जगह पे आगे आ जाता है, डेफिनेटली चाइना हर जगह ही आगे है, इंडिया से बहुत आगे है मैं कहूंगा। लेकिन अब इंडिया को जो ये आपदा को अवसर में बदल रहे, ऊपर से चाइना ने अपने पैरों पे कुल्हाड़ी मार ली, जो ये सिचुएशन एलएसी के पास हुआ, उसके बाद इंडिया में खुद ही चीजों को अब कर रहे हैं, करना पड़ रहा है। अब देखिए पहले PPE kit and all India में जरूरत नहीं थी, बाहर जरूरत नहीं थी, तो प्रोडक्शन नहीं होता था। अब आपने देखा कितने करोड़ों में यहाँ पे एक्सपोर्ट हो रहा है। तो यही चीज है। और अभी इंडिया में इस तरीके से इन इंडस्ट्रीज को बहुत फायदा मिल रहा है। एक मैं कुछ टाइम पहले की आपको बात बताता हूँ, ग्रेफाइट इंडिया और एचईजी के स्टॉक्स को आपने देखा होगा एक टाइम पे चाइना में जैसी प्रोडक्शन बंद हुआ वो आसमान छूने लग गए वो स्टॉक्स। देखिए आपने चार सौ रुपए से कहां चला गया, चार हजार पांच हजार के लेवल पे, मतलब कुछ ही एक डेढ़ साल के अंदर फिर वापस आ गया जब चाइना में प्रोडक्शन स्टार्ट हो। तो ये बहुत बड़ा इंपैक्ट होता है। लेकिन अभी तो इंडिया ने सोच लिया है यहाँ पे आपदा को अवसर में बदलना, तो इन कंपनीज के फायदे जबरदस्त हो रहे हैं। और देखिए सत्ताईस हजार करोड़ के मार्केट कैपिटलाइजेशन वाला ये शेयर बड़ा शेयर है, अठारह सौ के आसपास का प्राइस है, डेट ना के बराबर। रिटर्न कैपिटल एम्प्लॉयड देखिए कितना अच्छा है, इक्विटी में रिटर्न, मतलब शेयर में कोई कमी नहीं है। लेकिन इस स्टॉक की अगर मैं बात करूं, आज की डेट में जो कारोबार हुआ वो बहुत मंदा कारोबार आपको लग रहा होगा। रिजल्ट का इंतजार था तो रिजल्ट कैसा आया उसके ऊपर फोकस करते हैं। देखिए PI इंडस्ट्रीज के रिजल्ट के ऊपर चलते हैं और समझने की कोशिश करते हैं। देखिए PI इंडस्ट्रीज, सबसे पहले ये रिजल्ट आया कब? ये रिजल्ट छह बजे ही आया है आज की डेट में, यानी कि जो असर होगा वो कल की डेट मार्केट में होगा। अब कंसोलिडेटेड नंबर्स के ऊपर जा रहे हैं हम, जरा ध्यान दीजिए क्या पैसा सही में फ्लो हुआ है या नहीं हुआ है। देखिए पिछले साल जून को सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं आपसे यहाँ पे कहूंगा कि इस क्वार्टर में जो भी आप रिजल्ट देख रहे हो तो रिवेन्यू से रिवेन्यू जरूर देखें। कई बार आप नीचे जाके देखोगे कहीं पे क्या होता है, कंपनीज ने रिस्क के लिए प्रोविजंस निकाल रहे होते हैं कंटिजेंसी प्लान्स के लिए, या फिर एक्स्ट्रा एक्सपेंसेस हो रहे होते हैं, तो आप, आपको इधर उधर दिखेगा profit before tax after tax, वो चीजें सिचुएशन थोड़ा अलग होगी। लेकिन रिवेन्यू आप देखिए ग्रोथ वहां पे दिखनी चाहिए एक्चुअल में आपको। ये देखिए 7662 ये मिलियंस है, अगर मैं इसको करोड़ करोड़ में कन्वर्ट करूं तो 766 करोड़, जो कि पिछले साल 2019 में इसका रेवेन्यू था, और इस बार कितना हो गया एक हजार अड़सठ करोड़, 1068 करोड़। तो कैसा लग रहा है आपको ये? मतलब 300 करोड़ की तेजी, और वो भी पिछले साल के कंपैरिजन में, ऐसे माहौल में जब सब, सब ठंडा पड़ा है, यानी कि, यानी कि पैसा गांव की तरफ सही में जा रहा है, इससे दिख रहा होगा। एग्रीकल्चर पे पैसा लग रहा है इन्वेस्टर का। कंपनीज पे देखिए आप, यहाँ पे असर आपको यहाँ दिख रहा है कि हाँ भाई एग्रीकल्चर में पैसा लग रहा है, इन्वेस्टर सोच रहे हैं, रिवर्स माइग्रेशन के ऊपर काम कर रहे हैं, और लोगों के यहाँ पे खेती बाड़ी के ऊपर खूब पैसा जा रहा है। अब देखिए टोटल एक्सपेंसेस देखते हैं, टोटल एक्सपेंसेस भी अच्छे खासे हुए हैं, sixty six hundred thirty three crore से एट हंड्रेड एटी थ्री करोड़, यानी कि प्रॉफिटेबिलिटी कैसी रही। जैसे मैंने आपको कहा कि रेवेन्यू के ऊपर से स्टार्ट कीजिए, फिर नीचे को जाते जाइए। अब यहाँ पे आपने ओवरऑल एक्सपेंसेस देखिए किस तरीके से बढ़े हैं। अब इन एक्सपेंसेस में डेप्रिसिएशन एंड अमोर्टाइजेशन एक्सपेंस आ जाता है, फाइनेंस कॉस्ट, एम्प्लॉय कॉस्ट, बहुत सारी चीजें, अदर एक्सपेंस, तो टोटल मिला के एक्सपेंसेस में तेजी देखने को मिली है। तो profitability, profit before exceptional item, कोई एक्सेप्शनल आइटम तो यहाँ पे है नहीं अभी, लेकिन ओवरऑल प्रॉफिटेबिलिटी की मैं बात करूं तो ऑलमोस्ट 189 करोड़ का प्रॉफिट बिफोर टैक्स मुझे देखने को मिला, जो कि पिछली बार 132 करोड़ था। तो भाई अच्छी बात है, प्रॉफिट तो अच्छा दिख रहा है। अब टैक्स एक्सपेंसेस भी होंगे, 31 करोड़ से ये बढ़ के 44 करोड़ हुए हैं, ज्यादा प्रॉफिट होता है ज्यादा टैक्स, लेकिन उसके बावजूद 101 करोड़ से प्रॉफिट बढ़ के 145 करोड़ हो गया। जूम करके आप देखिए नंबर को, 101 करोड़ से 145 करोड़ का प्रॉफिट, मतलब चालीस परसेंट से ऊपर की तेजी है प्रॉफिट में, तो मतलब मैं कहूंगा भाई कल फिर क्या तूफान आएगा? तूफान तो आ ही सकता है शेयर में। शेयर में अगर आप मैं टेक्निकल पे लेके चलता हूँ, लेकिन ऐसी सिचुएशन के हिसाब से मुझे लगता है कि इस सेक्टर में वीकली, इस स्टॉक में वीकली में बियरिश क्रॉस ही नहीं बना होगा जैसे प्रॉफिट मुझे देखने को मिला। लेकिन जरा ध्यान दीजिए अब आप ओवरऑल अर्निंग पर शेयर पे सात रुपए पैंतीस पैसे से अर्निंग पर शेयर साढ़े दस रुपए आ गया। अच्छा भाई, बहुत ही अच्छा प्रॉफिट, अच्छा मुझे तो अच्छा लगा भाई। रेवेन्यू मैं इंपॉर्टेंट रखता हूं, अगर प्रॉफिटेबिलिटी थोड़ा बहुत ऊपर नीचे भी हुई होगी इस बार कैलकुलेशंस के हिसाब से, बट रेवेन्यू बढ़ा हुआ दिख रहा है। अब लेके चलते हैं आपको टेक्निकल चार्ट पे। टेक्निकल के ऊपर मैं एक रिटेल इन्वेस्टर को हमेशा कहता हूं, आप अपने टेक्निकल के ऊपर फोकस रखिए, पैसा आपके पास अपने आप आएगा, क्योंकि एंट्री एग्जिट रिस्क मैनेजमेंट ये इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है शेयर मार्केट में, इनको समझना बहुत ही इंपॉर्टेंट है रिटेल निवेशक के लिए। जरा देखिए यहाँ पे इस स्टॉक की जर्नी देखिए, ये मंथली जर्नी है और मंथली जर्नी हमेशा वो लोग देखते हैं जो लंबे समय तक इन्वेस्ट करते हैं। अब आप देख सकते हो मंथली जर्नी, यहाँ पे करेक्शन आया, करेक्शन का रिजोल्यूशन, तेजी, फिर से करेक्शन। देखिए करेक्शन आते रहेंगे, रिजोल्यूशन होता रहेगा, करेक्शन। और इस रिजोल्यूशन को देखिए जो जुलाई दो हज़ार अठारह, अठारह, दो हज़ार अठारह से पहले गिरावट जो आई थी, यहाँ पे देखिए 2018 से ही मैं कहूँगा आई थी गिरावट, और जुलाई में ही इसका रिजोल्यूशन हो गया था छह महीने के अंदर। और उस छह महीने के रिजोल्यूशन को जब मैं और डिटेल में आपको देखूंगा तो आप शॉक हो जाओगे इस रिजोल्यूशन को देखिए जरा देखिए। अब इसमें इन चार्ट्स को, इन कैंडल्स को मैं हमेशा कहता हूं, ये देखिए छोटी छोटी कैंडल, हर तेजी के बाद छोटी छोटी कैंडल आपको देखने को मिलेगी। थोड़ा बड़ी अगर इस तरीके से करेक्शन मिले तो ये आप छोटे टाइम फ्रेम पे जाके समझ सकते हो। लेकिन ये स्टॉक अभी की गिरावट के बाद हमारी रडार में कब से था? ये स्टॉक हमारी गिरावट में इस कैंडल पे रडार में नहीं था। अब आप कहोगे क्यों, ये तो सारी तेजी तो 900 से लेके 1800 तो ये यहीं भाग गया था, फिर भी रडार में नहीं था। नहीं भाई, जब गिरावट आती है तो डर लगता है स्टॉक से, डरना भी चाहिए, भाई पैसा थोड़ा डुबाना है, डरना भी चाहिए। लेकिन वापस जब रिकवरी होती है, तब जब जान में जान आती है शेयर में, तब लगता है भाई वाह क्या मौका है। अब एक बड़ी कैंडल, छोटी कैंडल मतलब करेक्शन, यानी कि हमेशा अगर आप इस चीज को समझ जाओगे कि भाई स्टॉक मार्केट में तेजी के टाइम पे नहीं बल्कि छोटी-छोटी करेक्शंस आपको मिलेंगी, वो आपके लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी होती है। और ये स्टॉक इस वीकली लायंस अटैक की फॉर्मेशन में कहूंगा काफी इंपॉर्टेंट तेजी आई, और मेन करेक्शन की जो स्टार्टिंग हुई वो इस लेवल से हुई, यानी कि पूरा का पूरा मे सेगमेंट पूरा का पूरा करेक्शन था। अब ध्यान देने वाली बात है, इस पर्टिकुलर सेटअप को हम लोग कहते हैं अपनी लैंग्वेज में, अपनी लोकल लैंग्वेज में टीसार बॉम्बा। टीसार बॉम्बा क्या है? ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है टीसार बॉम्बा। अगर आप गूगल पे सर्च करोगे तो आपको पता लगेगा कि ये बहुत बड़ा हाइड्रोजन बॉम्ब है, क्योंकि हमेशा हमारा ये सेटअप जो है हाइड्रोजन बॉम्ब की तरह एक्ट करता है। और आप देख सकते हो यहाँ पे ये, ये आपके लिए जॉइंट्स जो आपका काम करता है, मैं कहूंगा जिनको स्टॉप लॉसेस का काम करता है। देखिए पहला लेवल, इसके करेक्शन का रिजोल्यूशन, दोबारा से फिर से एंट्री का मौका मिला, बॉटम पे नहीं एंट्री करनी, एंट्री करनी है तो 1600 के लेवल के आसपास, और बॉटम पॉइंट ये आपका स्टॉप लॉस। देखिए धीरे धीरे करके स्टॉप लॉस आपका बढ़ता गया और देखिए 1600 से तेजी कहां तक, अब 1840 तक, ऑलमोस्ट 240 रुपए पर शेयर। अब आप कहोगे यार आपने इतना बड़ा प्रॉफिट का हिस्सा मिस कर दिया, भाई इतना बड़ा प्रॉफिट का हिस्सा मिस तो कर दिया, लेकिन भाई डर वाला प्रॉफिट का हिस्सा था, अगर ये यहीं से सिचुएशन पलट जाती तो फिर क्या होता, सोचिए जरा। तो इसीलिए रिस्क कम, चाहे प्रॉफिट में कमी आए तो रिस्क भी आपको उसी हिसाब से देखने को मिलता है। अब देखिए कहां तक, और मुझे लगता है कि हाँ अब रिजल्ट आया है तो पोस्ट रिजल्ट भी अच्छी खासी रैली आप देख सकते हो। फिलहाल पिछले हफ्ते ये स्टॉक हमारी रडार में फिर से आया। अब आपको क्यों क्यों बड़ी कैंडल छोटी कैंडल, फिर से बड़ी कैंडल छोटी कैंडल, छोटी कैंडल को अगर आप छोटे टाइम फ्रेम में जाओगे तो समझ जाओगे कि भाई ये बन क्या रहा है। ये देखिए जरा ध्यान से देखिए इसको, छोटी कैंडल यानी कि बड़ी कैंडल जब बनी थी उसके बाद ये करेक्शन, करेक्शन का रिजोल्यूशन सत्रह सौ अस्सी नब्बे के आसपास से पकड़ना स्टार्ट किया, उसके बाद देखिए कहां तक गया। और उसके बाद आज की डेट में भी आप देखिए मंडे बड़ी कैंडल, ट्यूसडे छोटी कैंडल, बाकी रिजल्ट के बाद पोस्ट रिजल्ट आप देखिए कितना गैप अप आ सकता है या किस तरीके से सिचुएशन बन सकती है, वो इंपॉर्टेंट है। फिलहाल स्टॉक काफी मूवमेंट है और मुझे लगता है कि हाँ थोड़ा बहुत मूवमेंट आके फिर थोड़ा अगर करेक्शन आए तो आपके लिए फिर से अपॉर्चुनिटी बनती है। वाइंड अप करता हूँ यहाँ पर वीडियो को, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। Thank you, thank you for watching the video.